प्रिय मित्रों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Study with Pradeep में। दोस्तों, TGT, PGT, LT और GIC को ध्यान में रख करके लगातार हम लोग बायोलॉजी प्रैक्टिस पेपर श्रृंखला को आगे बढ़ा रहे हैं। प्लांट एनाटॉमी से हम लोग प्रैक्टिस पेपर कर रहे थे और क्वेश्चन नंबर 47 तक हो चुका था। 48 से लेकर के क्वेश्चन नंबर 60 तक इस सेगमेंट में करने वाले हैं और नेक्स्ट सेगमेंट में 75 क्वेश्चन तक हम लोग करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, किसी ऊतक में वियुक्त कोशिकाओं के रूप में पाए जाने वाले शाखित दृढ़ ऊतक कहलाते हैं। पोषवाह रूप रेशे, वाहिनिकी कोशिकाएं, विचित्र कोशिकाएं, दृढ़ कोशिकाएं। तो आप कहेंगे branched sclerenchyma occurs as isolated cell scattered in any tissue are called. तो आप कहेंगे इनका सही आंसर होता है लिब्रीफॉर्म फाइब्रस। क्या होता है? लिब्रीफॉर्म फाइब्रस यानी पोषवाह रूप रेशे। पोषवाह रूप रेशे लिब्रीफॉर्म फाइबर्स एक प्रकार के शाखित दृढ़ ऊतक होते हैं, यानी स्क्लेरेन्काइमेटा फाइबर के बने होते हैं। ये दृढ़ ऊतक रेशे के एक प्रकार होते हैं जो मुख्य रूप से काष्ठी द्विबीजपत्री पौधों में पाए जाते हैं। ट्यूनिका कार्पस थ्योरी यानी ट्यूनिका कार्पस वाद किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था या प्रपोज किया गया था? हाफ मिक्सचर द्वारा, नगेली द्वारा, स्ट्रासबर्गर द्वारा, स्मिथ द्वारा। तो सही आंसर है स्मिथ के द्वारा। 1924 ईस्वी में स्मिथ द्वारा ट्यूनिका कार्पस थ्योरी दिया गया था। ट्यूनिका कार्पस वाद स्मिथ द्वारा 1924 ईस्वी में प्रतिपादित किया गया। इसके अनुसार आवृत बीजियों का प्ररोह शीर्ष दो सुस्पष्ट क्षेत्रों ट्यूनिका और कार्पस का बना होता है। लेप्टोम शब्द है हैबरलैंड द्वारा खोजा गया, किसके समानार्थी है? फ्लोएम के, जाइलम के, एपी मेरिस्टम के या एपिकल मेरिस्टम के? तो आप कहेंगे फ्लोएम के। लेप्टोम जो है यह शब्द हाइबरलैंड द्वारा खोजा गया था और यह सिनोनिम्स है किसका? तो आप कहेंगे फ्लोएम का। लेप्टोम शब्द जो हैबरलैंड द्वारा खोजा गया है फ्लोएम के समानार्थी है। ये फ्लोएम के वे भाग होते हैं जो पौधों में मुख्यतः भोज्य पदार्थों के परिवहन की क्रिया संपादित करते हैं, उसे लेप्टोम कहते हैं। <clears throat> निम्नलिखित में से कौन सबसे सशक्त मैकेनिकल टिश्यू होता है? पैरेन्काइमा, स्क्लेरेन्काइमा, कोलेन्काइमा। तो स्क्लेरेन्काइमा आपका सही आंसर होगा। देखिए कह रहा है which of the strongest mechanical tissue among the following, parenchyma, collenchyma, sclerenchyma. तो सही आंसर आपका कौन होगा? स्क्लेरेन्काइमा। पीजीटी में पूछा गया क्वेश्चन है 2013 में।
स्क्लेरेनकाइमा सबसे सशक्त मैकेनिकल टिश्यू होता है। यह मोटी भित्तियुक्त कठोर कोशिकाओं से निर्मित इस एक प्रकार का सरल ऊतक है। इन ऊतकों में लिग्निफाइड द्वितीयक भित्ति होती है। निम्नलिखित में से कौन से पादप ऊतक में लिग्निफाइड यानी लिग्निन युक्त कोशिका भित्ति होती है? तो पैरेन्काइमा मृदुतक में, कोलेनकाइमा स्थूल कोण ऊतक में, स्क्लेरेनकाइमा दृढ़ ऊतक में और मीजोफिल पर्ण पर्ण मध्योतक में। Which of the following tissue of the plant है लिग्निफाइड सेल वॉल? तो आपका सही आंसर हो जाता है स्क्लेरेनकाइमा में। वायुतक निम्न पौधों में मुख्यतः पाए जाते हैं। वायुतक निम्न पौधों में मुख्यतः पाए जाते हैं जलोद्भिद हाइड्रोफाइट्स में, मरुद्भिद जीरोफाइट्स में, बालकोद्भिद यानी सेमीफाइट्स में, या निम्नलिखित में से कोई नहीं। Aerenchyma is mainly found in the, तो आप कहेंगे एक्वेटिक प्लांट में पाए जाते हैं यानी हाइड्रोफाइट में। ऐसे मृदुतक पैरेन्काइमा काइमा जिनमें अंतरकोशिक अवकाश सबसे अधिक विकसित होता है वायुतक या एरेनकाइमा कहलाते हैं। ये मुख्यतः जलोद्भिद पौधों में पाए जाते हैं। ये पौधों में उत्प्लावकता प्रदान करते हैं। निम्नलिखित में से किस में एरेनकाइमा बहुतायत में मिलता है? तो मरुद्भिद में, जलोद्भिद में, समोद्भिद में या अधिपादप में? तो आप कहेंगे किस में मिलता है? तो आप कहेंगे हाइड्रोफाइट यानी जलोद्भिद में। मृदुतक जिनकी बड़ी रिक्तिकाएं हों कहलाती हैं। मृदुतक जिनकी बड़ी रिक्तिकाएं हों कहलाती हैं। Parenchyma tissue with large vacuole are called, तो आप कहेंगे एरेनकाइमा। क्या कहलाते हैं? एरेनकाइमा कहलाते हैं। ऊतक जन यानी हिस्टोजन का बाहर से अंदर की तरफ का क्रम होता है। ऊतक जन यानी हिस्टोजन का बाहर से अंदर की तरफ का क्रम होता है। अभिरंज बलकुटी त्वचा जन, त्वचा जन अभिरंज, रंभजन बलकुटजन, त्वचा जन बलकुटजन रंभजन या बलकुटजन रंभजन त्वचाजन। The sequence of the arrangement of the histogen from outside to inside is, तो डर्मेटोजन, फेरिलम और फ्रीरोम। हिस्टोजन बाद हिस्टीन बाद हिस्टीन द्वारा प्रतिपादित किया गया था। इनके अनुसार सबसे बाहरी परत त्वचाजन जिसे डर्मेटोजन कहते हैं, उसके अंदर बलकुटजन यानी पेरिब्लेम तथा सबसे अंदर रंभजन यानी प्लेरोम होता है। त्वचा जन से बाह्य त्वचा व गोपकजन, बलकुटजन से कार्टेक्स तथा अंतः त्वचा तथा रंभजन से रंभ का निर्माण होता है। जड़ में गोपक जन का निर्माण होता है रंभजन से, बलकुटजन से, त्वचाजन से, उपरोक्त में से कोई नहीं। In root calyptrogen is formed from, तो डर्मेटोजन। स्टोमेटा में जब सहायक कोशिकाएं अनुपस्थित होती हैं तो उसे कहते हैं anisocytic, anomocytic, diacytic, parasitic. In stomata where subsidiary cell are absent in, तो आप कहेंगे एनमोसिटिक। जब रंध्र में आकृति के आधार पर विभेदित सहायक कोशिकाएं अनुपस्थित होती हैं तो उसे एनमोसिटिक कहा जाता है। बलकुट संवहन पूल इनमें पाए जाते हैं निक्टेंथिस का स्तंभ, कैजुर आयरीना, कैजुरीना का स्तंभ, ए और बी दोनों इनमें से कोई नहीं। Cortical vascular bundle are found in stem of the Nyctanthes, stem of Casuarina, both of these, तो आप कहेंगे निक्टेंथस तथा कैजुराइना दोनों के स्तंभ में बलकुट के संवहन पुल यानी वास्कुलर बंडल पाए जाते हैं। निक्टेंथिस में बलकुट पुल संयुक्त अभिपोषवाही, वर्दी और बाह्य आदि दारुक होता है। कैजुराइना में संवहन पुलों का दिक विन्यास सामान्य होता है, अर्थात जाइलम अब केंद्र की ओर तथा फ्लोएम बाहर की ओर होते हैं तथा ये उभारों के ठीक नीचे स्थित होते हैं। बहुत से पौधों में मेडुलरी बंडल पाए जाते हैं छोड़कर मेराबिलिस, बेगोनविला, एमरेंथस और निक्टेंथस। तो medullary bundle are present in the many plant of the Nyctanthes. Medullary bundle संवहन संवहन बंडल है जो द्विबीजपत्री पादप के पिथ में पाए जाते हैं। अभी तक द्विबीजपत्री पौधों में अड़तीस कुलों में इनकी उपस्थिति का पता लगाया जा चुका है। संबंधित प्रश्न में बेगुनबिलिया, मिराबिलिस कुल, निक्टेंथेसी तथा एमरेंथस एमरेंथेसी कुल का है जिनमें मेडुलरी बंडल पाया जाता है। निक्टेंथिस कुल कुल ओलिएसी में मेडुलरी बंडल नहीं पाया जाता है। मेडुलरी बंडल में भी मेडुलरी बंडल रिंग में भी हो सकते हैं या पित्त में तितरे बितरे हो सकते हैं। तो मित्रों, आज के लिए इतना ही। आज बहुत छोटा था। कल आपका पंद्रह क्वेश्चन है, उसके बाद फिर आपके सेगमेंट बड़े बड़े होने लगेंगे। तो आज ही इसका सेकंड पार्ट भी आपका अपलोड हो जाएगा। आप ज़रूर देखें, अपने मित्रों को शेयर करें। एग्जाम पॉइंट की श्रृंखला भी लगातार आपके लिए आगे बढ़ रही है। दस एग्जाम पॉइंट तक आपको क्लास में कराए जा चुके हैं। ग्यारह एग्जाम पॉइंट आज आपका अपलोड हो जाएगा। फिर उसके बाद आप लगातार पच्चीस एग्जाम पॉइंट आपको यहाँ से मिलेंगी, एग्जाम पॉइंट practice paper वाली। पच्चीस एग्जाम पॉइंट आपको चैप्टर वाइज मिलेंगी, जो आपके लिए महत्वपूर्ण होंगे। यानी टोटल अगर हम ओवरऑल की बात करें तो आपको पचास एग्जाम पॉइंट मिलेंगे। हिंदी में पचास एग्जाम पॉइंट आपको इंग्लिश में मिलेंगे और ये आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। सौ एग्जाम पॉइंट जो आपको मिलेंगे वह सौ एग्जाम पॉइंट आपके पाँच हज़ार प्रश्नों का कलेक्शन होगा, जो आपके लिए लाभदायक होगा। आप सभी मित्रों को इसे शेयर किया जाएगा, दिया जाएगा, जो आपके लिए लाभदायक होगा। तो आप ज़रूर जुड़ें चैनल से, अपने मित्रों को जोड़ें। जब आप जुड़ेंगे तो इसका लाभ आप फील कर पाएंगे, महसूस कर पाएंगे और उसका लाभ आपको अवश्य आपके एग्जाम में मिलेगा। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। जय हिंद।